एक बेसिक आइडिया दे सकता हूँ कि इंजीनियरिंग सर्विस या फिर कोई भी सर्विस एग्ज़ाम क्लियर करके जब आएंगे रेलवे में तो क्या एक्सपेक्टेशन के साथ आएंगे और एक्चुअल में यहाँ पे क्या चीज़ देखने को मिल सकती है।
हम्म हम्म
तो पहला तो ये कि टेक्निकल जॉब में मेरा ज़्यादा एक्सपीरियंस रहा है क्योंकि टेक्निकल इंजीनियरिंग बैक सर्विस के थ्रू मैं आया था। तो जो टेक्निकल सर्विसेज जो हैं रेलवे में, ये काफ़ी हद तक एक एक ज़बरदस्त नेटवर्क में बंधा हुआ सा एक सिस्टम है ये।
हम्म हम्म हम्म
मतलब इतना इंटरलिंक्ड है कि यू कीप ऑन लर्निंग. आप आप सिविल की चीज़ें सीखते जाओगे, इलेक्ट्रिकल की, तो कुछ सालों के बाद आपको रियलाइज़ होगा कि आप केवल एक ब्रांच के इंजीनियर नहीं हो, आप बहुत सारी चीज़ें जानते हो।
हम्म हम्म
अब इसमें मैकेनिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जो जॉब प्रोफाइल है वो मोस्टली जो रहेगा वो मेंटेनेंस का रहता है।
अच्छा।
मेंटेनेंस मतलब ट्रेन का मेंटेनेंस। अब वो मेंटेनेंस बहुत सारे टाइप के हैं, आपके प्रिवेंटिव है, प्रिडिक्टिव है, बहुत सारी मेंटेनेंस की थ्योरीज जो हैं वो चलती हैं। तो इसमें जो Indian Railways का एक एक थीम है वो ये कि आपकी जो भी गाड़ी पटरी पे चल रही है, it should be the safest vehicle.
हम्म
ये ये एक फिलॉसफी है जिस पे रेलवे काम कर रहा है कि वो व्हीकल जो है वो सबसे सेफ होना चाहिए क्योंकि पैसेंजर बैठा है और उसकी लाइफ के साथ कुछ भी छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए।
हम्म
अब ये जो पूरी जिम्मेदारी आ जाती है वो मोस्टली या तो ट्रैक की होगी, पटरी की, जिसके ऊपर आप चल रहे हो, मतलब आपकी जिसके ऊपर आपका व्हीकल चल रहा है, और दूसरा उस व्हीकल की अपनी।
हम्म
ये दो चीज़ें मेजर इन्वॉल्व हैं।
हम्म हम्म
अदरवाइज इन दोनों में से किसी भी एक में गड़बड़ हुआ तो पटरी से उतर जाती है गाड़ी।
हम्म
तो जो पटरी है वो वाला काम सिविल देखता है, और जो आपका गाड़ी है जिसमें पहिया घूम रहा है वो मेजोरिटी जो है वो मैकेनिकल इंजीनियर जितने भी ज्वाइन करेंगे उनका मेजर वर्क यही रहेगा कि आपकी जो गाड़ी है उसका पहिया ठीक से चलना चाहिए, ये मेजर काम।
हम्म हम्म हम्म
अब इसके लिए अलग अलग यूनिट्स हैं जहाँ पे आपका काम हो सकता है। जैसे मान ले एक पैसेंजर की कोई ट्रेन है, पैसेंजर ट्रेन है।
हम्म हम्म
अब इस पैसेंजर ट्रेन को चलाना है मुझे मान ले वैष्णो देवी से लेके बॉम्बे तक।
हम्म
तो जब इतनी लंबी जर्नी करती है तो वो एक दिन दो दिन से ज़्यादा की जर्नी है। मतलब शुरू हुई थी संडे को, पहुंची है ट्यूसडे को, तो forty eight hours forty hours इतना लंबा जर्नी।
हम्म हम्म हम्म
मतलब ये तो मैंने छोटी जर्नी बताई है।
हम्म
ट्रेन्स तो ऐसी हैं जो दस पंद्रह पंद्रह स्टेट क्रॉस करती हैं, ऊपर से लेके नीचे तक चलती हैं।
हम्म रांची से बैंगलोर करीब पचास घंटे लगते हैं।
हाँ बिल्कुल चलती हैं। तो अब सोच पचास घंटे की कोई जर्नी है तो पचास घंटे की जर्नी का मतलब ये है, अगर ध्यान से देखो तो पचास घंटे लगातार वो ट्रेन चलेगी।
हम्म हम्म हम्म
रांची से पहुंचेगी बेंगलोर, बेंगलोर में पाँच छः सात घंटे के लिए रुकेगी और फिर से वो चालीस घंटे के लिए पीछे चलेगी, फिर यहाँ पे कुछ देर रुकेगी, फिर वापस वो चालीस घंटे चलेगी।
हम्म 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 हम्म
इसका मतलब है कि वो गाड़ी अगर एक बार पटरी पे उतरी है तो उस गाड़ी के पास ब्रेक है ही नहीं, वो चल ही रही है, चल ही रही है, चल ही रही है, चल ही रही है।
हम्म हम्म क्या इंजीनियरिंग है। हम्म हम्म
अब कॉन्टीन्यूसली आपको इसको चलाते रहना है, तो इसको चलाते रहने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो मेंटेनेंस इसमें करना पड़ेगा।
हम्म
ये पूरा काम जो है वो एक मैकेनिकल इंजीनियर का है कि ये गाड़ी सेफ पूरे टाइम अपनी सर्विस देती रहे।
हम्म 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 हम्म
और वो देने के लिए कुछ यूनिट्स हैं जो हमने बना रखे हैं। जैसे हर गाड़ी जब मान ले रांची से बेंगलोर जा रही है, तो बेंगलोर जब पहुंचेगी तो बेंगलोर पहुँचने के बाद हमने एक डिपो बना रखा है, तो गाड़ी को उस डिपो में लेके जाएँगे, एक टीम होगी जिसको गैंग बोलते हैं, वो उस गाड़ी के ऊपर काम पे लगेंगे और एक्सटेंसिवली पूरी गाड़ी का एक एक गियर, एक एक ब्रेक, एक एक पॉइंट, जितनी भी चीज़ें हैं गाड़ी में जो देख सकते हैं सेफ्टी से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें चेक होंगी।
हम्म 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 हम्म
चेक होने के बाद वो गाड़ी सर्टिफाइड होगी वापस। तो हर जर्नी के बाद गाड़ी को एक सर्टिफिकेट इशू होता है कि ये गाड़ी ठीक है जाने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
फिर वो गाड़ी वापस जाएगी, फिर रांची में आके फिर यही प्रोसेस होगा, एक सर्टिफिकेट इशू होगा, फिर वो गाड़ी वापस आएगी, वापस जाएगी।
हम्म हम्म
तो ये जो प्रोसेस हो रहा है ये हो रहा है एक ओपन लाइन में। रेलवे की टर्म्स में इसको बोलते हैं ओपन लाइन।
हम्म
ओपन लाइन का मतलब जहाँ पे आपकी ट्रेन रन कर रही है, जहाँ पे आपका काम चल रहा है।
हम्म हम्म हम्म
तो एक तो प्रोफाइल ये होता है जिसमें बहुत डायनामिक प्रोफाइल है, इसमें हर मोमेंट पे आपको एक्टिव रहना है। क्यों? क्योंकि ट्रेन चौबीस घंटे चलती है और चौबीस घंटे में से प्रॉब्लम कभी भी आ सकती है। तो वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको अपनी अलर्टनेस रखनी पड़ेगी कि कहीं पे किसी भी प्रॉब्लम, कोई भी ट्रेन में कोई भी problem I, you need to be there.
हम्म hmm
आपको पहुँचना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा वो प्रॉब्लम क्या है और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ेगा। क्योंकि एक ट्रेन में एक टाइम पे पंद्रह सौ लोग जा रहे हैं। So it's not about one train, it's about fifteen hundred people moving from one place to other place at a same time.
hmm
मतलब एक ही टाइम पे वो पंद्रह सौ लोग मूव कर रहे हैं, तो अगर वो ट्रेन रुकी तो पंद्रह सौ लोग रुक गए।
हम्म हम्म
आप सोच रहे हो आपने एक भीड़ को रोक दिया है वहाँ पे, जो कि ठीक नहीं है।
हम्म
तो ये तो हुआ एक टाइप का काम।
ओके हम्म हम्म
समझ में आया कि ट्रेन चल रही है और आपको वो चलाते रहना है, इसके लिए मेंटेनेंस करनी है। So this is one kind of maintenance.
मैं बस यही पूछ रहा था कि what are the kind of like कुछ एग्जांपल जैसे प्रॉब्लम आ सकते हैं जिस जिसको तुम्हें काम करना होगा ऐसा मेंटेनेंस।
हाँ, जैसे, हाँ मैं बताता हूँ बताता हूँ।
हम्म
जो सेकंड, मैं एक बार मेंटेनेंस का सेकंड प्रोफाइल बताता हूँ, क्योंकि मैकेनिकल के ये दो मेजर प्रोफाइल्स हैं।
हम्म हम्म हम्म, ठीक है ठीक है।
सेकंड प्रोफाइल इज जिसको बोलते हैं ओवरहॉलिंग।
जो कि एक मेजर एक्टिविटी है कि हर ट्रेन को हमको मालूम है कि हम चाहें कितना भी इसको रोज़ मेंटेन करते रहें, एक पर्टिकुलर पॉइंट के बाद इसकी मेजर रिपेयरिंग ज़रूरी रहेगी।
हम्म। हम्म हम्म
हर चीज़ के साथ होता है, हमारी बाइक के साथ भी होता है, कार के साथ भी होता है कि हम रोज़ थोड़ा बहुत तो उसमें ऑयल डालते रहते हैं, पर दो साल में एक बार उसको सर्विस सेंटर लेके जाना पड़ता है,
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
है ना। तो वैसा ही है कि ये जो गाड़ियाँ हैं हमारी, ये चलती हैं, पर हमको मालूम है कि कुछ टाइम के बाद, अब वो दो साल हो सकता है, ढाई साल हो सकता है, किसी गाड़ी में चार साल हो सकता है, कुछ भी हो, उसको एक वर्कशॉप में लेके आएंगे।
हम्म।
In workshop what will do, हम उस गाड़ी को पूरी तरह से खोल देंगे हंड्रेड परसेंट, हर चीज़, उसका पहिया, ये सब बेयरिंग वगैरह सब निकाल के अलग कर देंगे,
हज़ारों पार्ट सारे।
सारे सारे पार्ट्स निकाल देंगे उसके। और सब निकालने के बाद हर पार्ट्स को चेक करेंगे एक एक करके, उसमें कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जिनको फेंक देना है फेंक देंगे, उनको बदल देंगे, रिप्लेस करके पूरी गाड़ी को वापस जोड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
और इस गाड़ी को पूरा जोड़ने के बाद एक और सर्टिफिकेट इशू होगा कि अब ये अगले दो साल तक चलने के लिए सर्टिफाइड है, जिसको बोलते हैं पीओएच।
हम्म। हम्म।
ये काम होता है वर्कशॉप में।
हम्म। हम्म।
तो एक तो हो गया आपका ओपन लाइन और एक हो गया नॉन ओपन लाइन। तो वर्कशॉप जो है वो नॉन ओपन लाइन, क्योंकि यहाँ पे आपके पास टाइम है, आप आराम से उस गाड़ी को टाइम दे सकते हो, आपको कोई जल्दबाजी नहीं, क्योंकि ये अभी कहीं नहीं जा रही है गाड़ी, ये आपकी कस्टडी में है, आप इसको अच्छे से रिपेयर करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो मोस्टली रिपेयरिंग का जो काम है वो होता है वर्कशॉप में।
हम्म।
और वर्कशॉप में मैकेनिकल इंजीनियर्स, मतलब एक फैक्ट्री है वर्कशॉप तो, तो वो तो टिपिकली एक मैकेनिकल का प्रोफाइल, मतलब कोर प्रोफाइल है ये आपका।
हम्म। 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 हम्म, अच्छा।
तो जो सबसे टेक्निकल रेलवे का जो सबसे टेक्निकल यूनिट हो सकता है हाईएस्ट लेवल पे, तो मुझे ऐसा लगता है वो एक वर्कशॉप है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि जैसा मैं बता रहा हूँ ना कि एक पूरे व्हीकल को आपने हंड्रेड परसेंट ओपन कर दिया और आपने उसको वापस नए जैसा बना दिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो यहाँ पे आपकी इंजीनियरिंग जो जितना भी हमने कुछ पढ़ा है, जितना भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ा है, हर चीज़ यहाँ पे यूज़ आनी है। अब हमारा क्या रोल है एज एन ऑफिसर, मान लो अपन ज्वाइन करते हैं जब रेलवे में, तो ये तो मैंने बताया रेलवे का वर्किंग क्या है।
करेक्ट। हम्म। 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 हम्म, हाँ हाँ हाँ।
अब इसमें मैकेनिकल इंजीनियर का काम क्या है, तो वर्कशॉप में जैसे मैं पोस्टेड हूँ एक वर्कशॉप में, तो मेरा जो प्रोफाइल है वो मैनेजर का लगता है, असिस्टेंट वर्कशॉप मैनेजर।
हम्म।
तो मुझे क्या करना है, ये जो भी व्हीकल आ रहे हैं हमारे पास, जो भी रोलिंग स्टॉक आता है रेलवे में, जो रेल होती है उसको हम रोलिंग स्टॉक बोलते हैं, जो भी ट्रेन के डब्बे हैं उसको।
हम्म। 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 हम्म।
तो जो भी रोलिंग स्टॉक मेरे पास आ रहा है, उस रोलिंग स्टॉक के ऊपर जो जो काम असाइंड है, जो जो काम लिखा हुआ है, मैनुअल पे चलता है रेलवे हंड्रेड परसेंट, तो सारे के सारे मैनुअल लिखे हुए हैं, हर चीज़ मैनुअल के हिसाब से होनी चाहिए।
हम्म। चेकलिस्ट।
यस, सो मेरा पहला काम यह है कि क्वालिटी इंश्योर होना चाहिए वहाँ पे, जो भी काम लिखा हुआ है उस तरीके से होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
सेकंड, मैनेज करना है <clears throat> कि चीज़ें टाइमली हो जाएं।
ओके। हम्म।
ऐसा नहीं है कि भाई हमने खोल के रख दिया अब जुड़ नहीं रहा हमसे,
हम्म।
हम्म।
हो सकता है कि खोल के रख दिया पर अब जोड़ना नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
वो तो काम टेक्नीशियन का होगा, वो काफ़ी एक्सपीरियंस होगा।
हाँ ऑफ कोर्स मुझे मुझे जाके वो पाना कसना नहीं है, पर मैंने जैसे बोला ना कि पाना कौन आदमी कसेगा ये ज़रूर मुझे डिसाइड करना है, ये मुझे डिसाइड करना
हम्म। हम्म। <laughs> हाँ। तुम्हारे अंडर में करीब कितने पचास सौ कितने लोग रहते हैं जो मेनली टेक्नीशियंस होंगे?
ज़्यादा होंगे हमारे। हाँ हाँ हाँ, वर्कशॉप में हमारा स्ट्रेंथ करीब पंद्रह सौ दो हज़ार के आसपास है।
हम्म। हम्म।
हर वर्कशॉप का अपना अपना रहता है।
ओके। हम्म हम्म।
तो इतने डायरेक्ट हमारे रेलवे के लोग होंगे, कॉन्ट्रैक्चुअल बहुत सारा स्टाफ रहता है, तो एक बहुत बड़ा यूनिट है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो एज एन
तो वो सारे एक इंजीनियर के अंडर आता है वो इतने सारे लोग
नहीं नहीं नहीं, काफ़ी सारे लोग हैं हम वर्कशॉप में, हम ऑफिसर्स में, हाँ हाँ, हम करीब सात आठ ऑफिसर्स होंगे और ज़्यादा होंगे, मतलब जो डायरेक्टली इन इन चीज़ों से इन्वॉल्व होते हैं।
डिवाइडेड होंगे ना? हम्म। हम्म हम्म हम्म, हाँ। हम्म।
फिर हमारे सीनियर्स भी हैं जो हम लोगों को वहाँ पे मैनेज कर रहे होते हैं।
करेक्ट, पूरा हायरार्की है है ना?
हाँ, एक हायरार्की चलता है यहाँ।
हम्म। सिस्टम है। हम्म।
अब इस पूरे सिस्टम में मैंने दो चीज़ें बताई, एक तो काम को इंश्योर करना कि वो हो जाए, सेकंड आपको ये प्लान करना पड़ेगा कि मटेरियल कैसे आएगा।
हम्म।
मटेरियल भी तो ख़रीदना है हर चीज़ के लिए, और ख़रीदने का मतलब आपके पास कितने आइटम्स है, कम से कम पंद्रह सौ दो हज़ार टाइप के तो आइटम्स है जिनको आपको ख़रीदना है।
हम्म। हम्म हम्म।